नमस्कार जैहिन दोस्तो स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Important MCQ by Sandeep में दोस्तो जैसा कि आप जानते हैं कि हम लोग डेले थर्ड सिमेस्टर की तयारी कर रहे हैं और उसी के अंतरगत आज हम समाजिक अध्यन से छड़का Model Paper No.4 लेकर आएं इससे पहले हम समाजिक अध्यन से छड़के तीन Model Paper अपलोड कर चुके हैं और अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आप वहाँ से जाकर उन वीडियो को देख सकते हैं या फिर आप चैनल की Playlist में जाएंगे तो वहाँ पर प्रत्येक सब्जेक्ट की Playlist बनी हुई है और वहाँ से आप जो भी सब्जेक्ट चाहें उसके Model Paper देख सकते हैं और उनके उत्तर पा सकते हैं तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम समाजिक अधिन सिछड के 40 अति महत्पूर प्रशनों के बारे में चर्चा करेंगे उन सभी प्रशनों के उत्तर बताएंगे और उन से सम्मंधित जो Facts हैं वो भी हम आपको साथ ही साथ बताएंगे तो चलिए शुरू करता है शुरू करने से पहले एक निवेदान है अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो डियले थर्ट सेमेस्टर के मॉडल पेपर पाने के लिए और पूरा कोर्स पढ़ने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेज़े और घंटे के निशान जरूर दबा ले ताकि आने वाले सभी वीडियोस को नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिल जाए तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो शुरू करने से पहले पिछले model paper के विशेश प्रस्ण का उत्तर हम बताना चाहेंगे जो model paper No. 3 था उसका विशेश प्रस्ण था सरकार का अंग नहीं है चुकि आप जानते हैं कि प्रतेक model paper में मैं एक विशेश प्रस्ण जरूर पूछता हूँ आपसे इस model paper में भी मैंने एक प्रस्ण पूछा है जो कि last में है तो शुरू करते हैं यहाँ जो पिछले model paper का विशेश प्रस्ण था सरकार का अंग नहीं है विवस थापिका होती है कारेपाली का होती, न्यायपाली का होती सरकार के तीन अंग होते है विवस्थापिका, कारिपालिका और नयापालिका लेकिन जो राजपालिका ये सरकार का अंग नहीं है उमीद करता हूँ इसका उत्तर आपको अच्छे से मिल गया तो चुम्बकत्तो का गुड किसमें होता है? मैगनेटाइट में मैगनेटाइट में होता है चुम्बकत्तो का गुड अब बात करें इसमें लोहा का अंश कितना होता है? 72 फीजदी इसमें लोहा का अंश होता है और सबसे अच्छा लोह ऐस्क माना जाता है मैगनेटाइट इसी में चुम्बकत्तो का गुड होता है कभी कभी ये पूछा जा सकता है कि काला और भूरा लोह ऐस्क कौन सा होता है तो लोह ऐस्क जो मैगनेटाइट है इसका जो रंग होता है वो होता है काला तथा भूरा चले आगे देखते हैं चिली क्यों विश्व एक्ष्यात है चिली में क्या होता है चिली में सरवाधिक तामबा उत्पादन होता है पूरे विस्व में सरवाधिक तामबा उत्पादन है वो चिली में होता है और चिली जो है वो दच्छिड अमेरिका का देश है ठीक है याद रहेगा चिली जो है वो दच्छड अमेरिका का देश है और विस्ट में सरवाधिक तामबा उत्वादन चिली करता है अगला प्रशन है बॉक्साइट का उपयोग किसके निर्माड है तू किया जाता है अगर ऐसा प्रशन आजा है तो आप उत्तर लिखेंगे ऐलमूनियम ठीक है अलमूनियम का निर्माड किया जाता है बॉक्साइट से और अलमूनियम का उपयोग कहा कहा किया जाता है परिवहन के उपकरोलों को बनाने में भरतनों को बनाने में बिजली उद्द्योग में भी अलमूनियम का बहुत ज़्यादा प्रयोग किया जाता है बढ़ते हैं अगले प्रश्ण की तरफ कोईला का सर्वोत्तम प्रकार कौन सा है तो कोईला की चार कुल प्रकार होते हैं पहला होता है एंथ्रासाइट दूसरा बिटूमिनस और जो तीसरा है लिगनाइट और चौथा है पीट ठीक है याद रहेगा चौथा है पीट तो यहा ठीक है याद रहेगा एंथ्रासाइट कोईले का सरोत्तम प्रकार है और एंथ्रासाइट में 95% कारवन होता है अगला है प्रथम महिला राष्टपती का नाम लिखो प्रथम महिला राष्टपती का नाम कौन थी प्रथम महिला राष्टपती वो थी प्रतिभा देवी सिंग प और आप से एक प्रश्ण निहां पर पूछना चाहूंगा कि प्रथम महिला प्रधान मंत्री कौन थी वो हमें आप नीचे कॉमेंट में बताए जो प्रथम महिला प्रधान मंत्री थी राष्ट पती तो मैंने बताया प्रतिवा देवी सिंग पाटिल लेकिन जो प्रथम महिला प्रदान मंत्री थी, उनका आप नाम हमें नीचे, comment बेज तुरंत बताईए, अगला प्रश्ण है सयुक्त राज अमेरिका का अपलेशियन छेतर क्यों प्रसिद्ध है? सयुक्त राज अमेरिका का अपलेशियन छेतर पेट्रोलियम उतपादक छेतर है, अपलेशियन जो छेत तेल उत्पादक छेतर है अगला प्रश्ण है उत्तर दच्छड गलियारा एवं पूरब पश्चिम गलियारा कहां से कहां फैला है अगर हम बात करें उत्तर दच्छड गलियारा कहां से कहां फैला है तो उत्तर दच्छड गलियारा फैला है श्री नगर से कन्या कुमारी तक याद रहेगा, श्री नगर से कन्या कुमारी, ठीक है, और जो आपका पूरब से पस्चिम गली आ रहा है, ये कहां से कहां फैला है, ये पोर बंदर से फैला है, सिल्चर तक, ठीक है, याद रहेगा, आपका जो उत्तर दछिड गली आ रहा है, वो श्री नगर से कन्या कुमार याद रहेगा और बात करें कि ऊतर दिछड गलियारा और पूरब पश्चिम गलियारा यह कहां यह यह दोगे कहीं मिलते हतं वह जगें कुन सी है देखिए यह जो है ऊपर होता है उत्तर नीचे है दिछड यह गलियारा चला रहा है और जो पूरब है एक तरफ पूरब और एक तरफ पस्चिम तो पूरब से पस्चिम तक जो कलियारा जा रहा है ये कहीं न कहीं आपस में मिलते हैं तो ये जो मिलने का पॉइंट है ये पॉइंट कौन सा है कहां पर उत्तर तच्छड गलियारा और पूरब पस्च तो कार गांडा कोईला उत्पादन के लिए प्रशिद्ध है और ये कजाकिस्तान में आता है। पीडियों की भी आवशक्ता पूरी हो। होता है उसे प्रायदीप कहते हैं जैसे अगर भारत की इस्तिति ले ये नीचे की इस्तिति है तो आप देखेंगे इधर भी जल है नीचे भी जल है और इस तरब भी जल है तो भारत के तीन और जल है तो जहां पर तीन और जल होता है इस्थान प्रायदीप कहलाता है तो भार प्रस्भारत के स्थिली सीमा से लगे पडोसी देशों के नाम लिखो तो यहाँ पर स्थिली सीमा की बात हो रही है। म्यामार, भूटान, बांगलादेश, चीन, पाकिस्तान, नेपाल, अफगानिस्तान एक बाई फिर से बताएंगे आप चाहे तो नोट कर सकते हैं म्यामार, बांगलादेश, भूटान, चीन, पाकिस्तान, नेपाल और अफगानिस्तान अगला प्रशन है भारत के साथ सरवाधिक लंबी सीमा कौन सा देश बनाता है तो वो है बांगला देश बांगला देश सबसे लंबी सीमा बनाता है भारत के साथ अगर बात करें कि सबसे कम सीमा कौन ऐसा कौन सा देश है जिसकी सबसे कम सीमा भारत कुछ होती है तो वो देश है अफगानिस्तान, सबसे लंबी सीमा है बांगला देश की भारत के साथ और सबसे कम सीमा है भारत के साथ अफगानिस्तान की अगला प्रशन हिंद महासागर में भारत के कौन से द्यूप इस्तित हैं तो हिंद महासागर में भारत के दो दियूप इस्तित हैं कौन कौन सा है एक तो है लच्छ दियूप ठीक है और दूसरा है अंड मानवा निकोबार दियूप समो ठीक है याल रहेगा दो दियूप है लच्छ दियूप और अंड मानवा निकोबार दियूप समो अगला प्रश्ण है वन जीव किसे कहते हैं वन जीव वे जानवर जो जंगल में पाय जाते हैं जिनें हम पालते नहीं हैं वह कहलाते हैं वन जीव जैसे बाग, सेर, हाती, तेंदुआ ठीक है ये सब वन जीव है अगला प्रश्ण है सुन्दरवन का छेतर किस राज्ज में आता है या किस राज्ज में पाया जाता है तो वो है पस्चिम बंगाल ठीक है पस्चिम बंगाल में सुन्दरवन का छेतर है और पस्चिम बंगाल के जो सुन्दरवन है उसी में मैंगरो वनस्पति भी पाया जाती कभी कभी सीधा सवाल पूछते हैं कि मैंगरो वनस्पति किन वन में पाई जाती है तो वह सुंदर वन में पाई जाती है चांदी का सरवाधिक उत्पादन भारत में कहां होता है तो वह होता है उदैपुर में ठीक है उदैपुर राजस्थान में चांदी का सरवाधिक प्राप्त किया जाता है वो बालू का नाम है मोना जाइट मोना जाइट ये केरल के तटो पर पाई जाती है बालू भारत में केरल के तटो पर पाई जाती है मोना जाइट बालू इससे थोरियम प्राप्त किया जाता है और थोरियम जो होता है वो अडू शक्ती बनाने में उपयोग किया जा रहा है तो एक नवीन पद्दती है ड्रिप जिसे हम टपक पद्दती भी कहते हैं और दूसरी है इस प्रिंकल इस प्रिंकलर यह मैं पहले भी इसका उतर बता चुका हूं जैकिन यहां पर आज दुबारा रिपीट कर रहा हूं वर्तमान में सिचाई की दो नवीनतम पद्दतियों का उपयोग किया जा रहा है ड्रिप यानि टपक पद्दती और दूसरी है इस प्रिंक कलर यानि छिड़काओ पद्दती इसमें होता क्या है इसमें जो है इसमें कम से कम पानी का उपयोग होता है और जादा से जादा फसल पैदा होती है अगला है जनता का धरपड किसे कहते हैं, जनता का धरपड कहते हैं, सरकार का एक अंग है, विवस्थापिका, इसे जनता का धरपड कहा जाता है, और विवस्थापिका सरकार का एक अंग होता है, अभी मैंने स्टार्टिंग में बता है, सरकार के तीन अंग होते हैं, विवस्थापिका कारिपालिका और न्यायपालिका जिसमें जो व्योस्थापिका है इसे जनता का धरपड़ कहते हैं विदेशी विनमे किस सूची के अंतरगत आता है तीन तरह की सूचिया होती है संग सूची और समवर्ती सूची और राज्य सूची तो जो संग सूची है उसके अंतरगत आता है विदेशी विनमे विदेशे उसे सम्मंद्र जो भी कार रहोंगे वो संग सूची के अंतरगत ही आएंगे संग सूची के अंतरगत कुल सो विसे है सक्तियों का बटवारा किस साशन प्रडाली की विशेषता है तो सक्तियों का बटवारा ठीक है आप जानते हैं भारत में दो इस्तर पर शाशन चलता है एक तो गया केंदर इस्तर पर दूसरा है राज इस्तर पर तो जब सक्तियों का बटवारा होगा, कुछ सक्तियां केंदर के पास होगी, कुछ सक्तियां राजी के पास होगी, तभी अच्छे से सासन चल सकता है तो यहाँ पर जो भारत का शाशन प्रडाली है, वो है संगहात्मक, संगहात्मक शाशन प्रडाली तो यहाँ पर संग सक्तियों का बटवारा किस शाषन प्रडाली की विशेष्टा है तो वो संगहात्मक शाषन प्रडाली की विशेष्टा है अगर ऐसा होता कि पतजला इस्तर तो आपके पास दो हैं केंद्र और राज्य लेकिन सारी सक्तियां केवल एक के पास ही होती हैं मालने जिए ऐसी कंडिशन होती कि सारी सक्तियां केवल एक के पास होती या तो केंदर के पास होती या तो राज्य के पास होती तो ऐसी शाशन प्रडाली को हम क्या कहते हैं उसे हम कहते एकात्मक शाशन प्रडाली कई देश ऐसे हैं जो एकात्मक शाशन प्रडाली पर काम करते हैं लेकिन जो अपना भारत है वो संगात्मक शाशन प्रडाली पर कारे करता है अगला है लोकसभा में कितने सदस से राष्टपती द्वारा निर्वाचित किये जाते हैं तो दो सदस से राष्टपती द्वारा निर्वाचित किये जाते हैं जो लोकसभा है उसमें कुल सदस से हो सकते हैं 552 जिसमें से 530 तो राज्यों से आते हैं और 20 आते हैं केंदर साशित प्रदेश से और जो दो होते हैं वो राष्टपती निर्वाचित करता है मनोनयन करता है एक तरह कह सकते हैं वो कौन से होते हैं दो एंगलो इंडियन समुदाय से होते हैं दो जो राष्टपती मनोनईत करता है जो दो सदस्य होते हैं लोकसभा में वो होते हैं एंगलो इंडियन समुदाय से अगला प्रशने किस सम्विधान संसोधन के अंतरगत मतदान करने की आयू 21 से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई है तो वो सम्विधान संसोधन था 61 61 सम्विधान संसोधन जो 1989 में हुआ इसके अंतरगत मद्दान करने की आयू 21 थी पहले और 61 सम्विधान संसोधन से इसकी आयू 18 कर दी गई अगरा प्रशने लोग सभा के कितने सत्र होते हैं तो 3 सत्र होते हैं पहला सत्र होता है आपका बजट सत्र ठीक है बजट सत्र कब चलता है फरवरी से मई तक दूसरा सत्र होता है वर्षा कालीन सत्र ठीक है वर्षा कालीन सत्र कब से कब तक चलता है जुलाई से सितंबर तक और तीसरा होता है सीथ कालीन सत्र सीथ कालीन सत्र चलता है नौंबर दिसंबर ठीक है तो ये तीन सत्र होते हैं, सामाने तब तीन सत्र माने गए हैं, बजट, सत्र, वर्षाकालीन, सत्र, सीतकालीन, सत्र अगला है संसत का सर्वोच अंग कौन सा है? तो संसत का सर्वोच अंग है लोकसभा याद रहेगा संसत का सर्वोच अंग लोकसभा है अगला प्रस्ण है उत्तर प्रदेश में लोगसभा, राजसभा और विधान परशत की कितनी सीटे है याद रहेगा अगला है किस अनुछेत के अंतरगत राष्टपती ये वितिय अपातकाल लगाता है तो वित्तिया पातकाल लग रहा है तो वो है 360 अलुच्छ तीन सो साथ के अंतरगत राष्ट पती वित्तिया पातकाल लगाता है अगला प्रशने साधारण और विशेश बहुमत का क्या अर्थ है तो ये आपको समझना जरूरी है देखिए कोई विध्यक ऐसा होता है जो कुछ होते हैं विध्यक जो साधारण बहुमत से पास हो जाते हैं और कुछ विध्यक ऐसे होते हैं जिनें विशेश बहुमत की अवशकता होती है तो यहाँ पर साधारण और विशेश बहुमत का अर्थ क्या है जो विधेयक साधारण बहुमत से पास होता है उसमें आधे से आधिक समर्थकों की जवरत होती है जैसे आपके पास मान चलिए कि कुल इस समय सदस्य है 530 ठीक है तो 530 का अगर आप आधा करेंगे तो वो होगा 265 ठीक है 265 प्लस सदस्यों का समर्थन चाहिए साधारण विधेयक में ठीक है आधे से अधिक चाहिए वो चाहे एक ही ही हो चाहे एक ही अधिक हो, 206 अगर सदस्य हैं, वो अगर साधारण विधेक, साधारण बहुमत से पास करा देंगे, तो वो पास हो जाएगा, लेकिन अगर बात हो रही है विसेश बहुमत की, विसेश बहुमत में क्या होता है? विसेश बहुमत में, दो तिहाई से अधिक सदस्यों का समर्थन चाहिए होता है, जो साधारण बहुमत होता है, उसमें आधे से अधिक सदस्यों का समर्थन चाहिए होता है, और जो विसेश बहुमत होता है, उसमें दो तिहाई से अधिक सदस्यों का बहुमत चाहिए होता है ये दोनों में difference आप समझ लीजे अगला प्रशन है किस अनुच्छेत के अंतरगत प्रधान मंतरी की नियुक्ति की जाती है अब प्रधान मंतरी की नियुक्ति कौन करता है राष्टपती करता है लेकिन किस अनुछेद के अंतरकत की जाती अनुछेद 75 के अंतरकत लोक सभा में बहुमत प्राप्त दल का जो नेता होता है उसे राष्ट पती प्रधान मंतरी नियुक्त करता है और वो अनुछेद है अनुछेद 75 अगला है प्रधान मंतरी के कारे लिखो प्रधान मंत्री की कारे कौन-कौन से हैं देखें प्रधान मंत्री बनने के बाद जो सबसे पहला कारी होता है प्रधान मंत्री का मंत्री परिश्यत का निर्माड करना दूसरा कारी है मंत्री परिश्यत की बैठको एवं कारेवाही का संचालन तीसरा प्रधान मंतरी देश का सर्वोच नेता हुआ साशक होता इसलिए साशकी कारियों में भी उसको काम करना पड़ता है चौथा कार है अंतर राष्टी सम्मेलनों में भाग लेना पड़ता है प्रधान मंतरी को पाचवा है कि राष्टपती को उच अध्यकारियों की नियुक्ती है तो परामर्ष देना पड़ता है प्रधान मुंत्री को तो इतने कारे परियाप्त हैं आपको दो नंबर पाने के लिए अगला है आविश्वास प्रस्ताव क्या है तो दोस्तों इसकी परियाप्त थोड़े धियान से चुनिएगा यदि संसत मंत्री परिशत के कारे करने के धंग से संतुस्ट ना हो तो लोक सभा के दौरा आविश्वास का प्रस्ताव पास कर मंत्री परिशत को उनके पद से हटाया जा सकता है ठीक है आविश्वास प्रस्ताव एक तरीके से मंतरी पत को उनके पत से हटाने की प्रक्रिया है एक बैस की परिभासा फिर से सुनेंगे तो और अच्छे से क्लियर हो जाएगा यह संसत मंतरी परिशत के कारे करने के ढंक से संतुष्ट नहीं होती है तो लोकसभा के द्वारा आविश्वास प्रस्ताव पारित किया जाता है जिससे मंतरी परिशत को उसके पत से हटाया जा सकता है अगला है सर्वोच नियाले को मूल अधिकारों का रच्छक क्यों कहा जाता है अभी मैंने पिछले मॉडल परिवर में पूछाता कि मूल अधिकारों का रच्छक किसे कहा जाता है तो सर्वोच नियाले को मूल अधिकारों का रच्छक का जाता है लेकिन क्यों कहा जाता है वो देखिए भारत का सरोच नियाले मूल अधिकारों का रच्छक है नियाले मूल अधिकारों की रच्छा के लिए बंदी प्रतच्छी करण, परमादेश, प्रतिशेद, अधिकार प्रच्छा और उत्प्रेशड के लेख जारी कर सकता है किसी व्यक्ति के अधिकारों का हनन होने पर वा सीधे सर्वोच नयाले की सरड ले सकता है इस कारड जो सर्वोच नयाले है इसको मूल अधिकारों की का रच्छक कहा गया है ये आपके सामने उत्तर आपके सामने हैं तो ये आप समझ लीजे मूल अधिकारों का रच्छा के लिए इतने ये लेख जारी करता है जिसके आधार पर व्यक्ति को गलत तरीके से दोसी साबित नहीं किया जा सकता उसके मूल अधिकारों का हनन नहीं किया जा सकता और अगर ऐ अनुसार एक ही उच नियाले का अधिकार छेतर कितने राज्यों तक हो सकता है तो इसकी कोई गिंती नहीं दी रखी है वो एक राज्य का भी अधिकार छेतर हो सकता है दो राज्य का भी हो सकता है या दो से अधिक भी ठीक है समविधान के अनुसार एक ही उच नियाले दो या उच्छ नियायले का प्रारंबिक अधिकार छेत्र और अपीली अधिकार छेत्र देखे प्रारंबिक अधिकार छेत्र क्या होता है मूल अधिकारों के रच्छड से संबंधित विवाद प्रारंब में ही उच्छ नियायले में प्रस्तुत के जाते हैं क्योंकि उनकी अधिकार राज के अन्य किसी नियायाले को प्राप्त नहीं यहां पर एक प्रश्ण और निकल के सामने आता है कि मूल अधिकारों के लच्छड हे तू किस नियायाले को सुनवाई करने का अधिकार है तो राज के अंदर वह केवल उच्छ नियायाले ही इसकी सुनवाई कर सकत तो यह है प्रारंबे का अधिकार्चित, अपीली अधिकार्चित के है, उच नियायले अपने अधीन नियायले के नियर्णेओं की अपील सुनता है, जिसमें दीवानी, फोजदारी और राज्यस वसंबंधी सभी प्रकार के अभियोग सामिल है, इसका क्या मतलब है, जो ये म नियायले के नियर्णेओं से संतुष्ट रही है, तो फिर आप उच नियायले में अपील कर सकते हैं, तो यहाँ पर इसका मतलब ये है, लेकिन अगर मूल अधिकारों से सम्मंधित कोई मामला है, तो उसकी सुनवाई सीधे उच नियायले में की जाएगी, क्योंकि मूल अधिकार राज्य के अन्य किसी नियायले को प्राप्त नहीं है, तो यह है आपके प्रारंभिक अधिकार छेत्र और अपीली अधिकार छेत्र उच नियायले के, प्रस संक्या पैति से जनपद इस तरी नियायले के अंतरगत कौन से उप नियायले आते हैं, तो एक जनपद विकासात्मक और गैर विकासात्मक वे क्या है? इसके बारे में समझते हैं. तो ये आप देख सकते हैं विकासात्मक तथा गैर विकासात्मक वे. सरकार दोरा उठाया गया खर्च को दो भागों में बाटा जाता है विकासात्मक तथा गैर विकासात्मक वे सभी वे जो प्रकती से उत्पादन कारी होते हैं विकासात्मक वे कहलाते हैं जैसे कार खाने, बांध, पुल, सडक, रेलवे, इत्यादी पर किया गया खर्च यानि सभी निवेश इसका क्या मतलब है कि ऐसे वे जो प्रकती से उत्पादन कारी होते हैं मतलब ऐसे जितने भी वे हैं या जितने भी सरकारी व्यापार हैं जिनसे आय होती है ठीक है, वो होते हैं विकासात्मक वे अब बात करें, सरकारी खर्च जो प्रकती से उपभुवा गात्मक होते हैं, जिसमें किसी भी प्रकार का उत्पादन सामिल नहीं होता, गैर विकासात्मक वे कहलाते हैं, मतलब क्या सीधा सीधा, कि ऐसे वे जिनसे कोई आय नहीं होती, वो होते हैं, गैर विकासात्मक वे, ज जैसे वेतन देना, तो सरकार देती है, पेंशन होती है, सरकार वेतन पेंशन देती है, ब्याज एदाएगी, रच्छा, इन सब पर क्या करती है, सरकार खुद खर्चा करती है, तो ये सब कैसे हैं, ये गैर विकासात्मगवे हैं, और जिन से आय होती है, जैसे कारखानों से आ प्रबंधन में नहीं उपयोग किया जाता है यह भी साब सब यहां पर दिया हुआ है इस वर्गी करण को अब भारती लोक वित्व प्रबंधन में नहीं उपयोग किया जाता है बढते हैं अगले प्रश्ण की तरफ प्रश्ण संक्या से भारत सरकार द्वारा लिये जाने वाले प्रत्यच और आप्रत्यच करो के नाम लिगो कर मतलब टैक्स तो ऐसे कौन से हैं टैक्स जो सीधे जनता से लिये जाते हैं और ऐसे कौन से टैक्स हैं जो सीधे जनता से ना लेकर किसी अन्यमाध्यम से जनता से लिये जाते हैं, लिये जनता से ही जाते हैं टैक्स, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं, जो सीधा ले लिये जाते हैं, जैसे इंकम टैक्स, सीधा व्यक्ति जमा करता है सरकार की खाते में, लेकिन कुछ टैक्स ऐसे होते हैं, जो आप प्रत्यच् यह सब कैसे हैं यह सब प्रत्यकर हैं जो सीधा जनता से सरकार लेती है बात करें आप प्रत्यकर की आप प्रत्यकर हैं केंदरी उत्पाद सुल्क आयात निर्यात कर या सीमा सुल्क और तीसरा है सेवा कर यानि सर्विस टेक्स तो यह कर है जो आप प्रत्यकर हैं ठीक है तो उ परश्न है नीती आयोग का गठन कब किया गया और इसके अध्यच कौन है। तो नीती आयोग से पहले एक आयोग होता था जो कि 1950 में इसका गठन किया गया था वो था योजना आयोग। योजना आयोक था जो कि 1950 में इसका गठन किया गया था लेकिन 2014 में जब मोधी सरकार आई तो मोधी सरकार ने योजना आयोक का नाम बदल कर नीती आयोक कर दिया और उसमें कुछ चेंजेस भी कर दिये एक जनवरी 2015 को नीती आयोक का गठन किया गया था जिसके अध्यच प्रधान मंतरी जी होते हैं और बात करें कि नीती आयो का जो गठन है वो कौन सी पंचवर्षी योजना में हुआ तो नीती आयो का गठन बारवी ही पंचवर्षी योजना में किया गया और बारवी ही पंचवर्षी योजना का जो अवद ही था वो था 2012 से 2017 था क्योंकि पंचवर्षी योजना पांच वर्सों की होती है ठीक है तो ये आप समझ गए कि नीती आयो का गठन कब किया गया एक जनवरी 2015 को और इसके अध्यच कौन होते हैं माननिय प्रधान मंत्री जी ऑर इसने किसको रेप्लेस किया मतलब इसने किसकी जगे ली है इसने योजना यूजना आयो की जगे ली है जिसका अगठन 1950 में किया गया था अब बात करें नीती आयो जो नीती है इसका फुल फॉर्म क्या होता है एन आई टी आई तो इसका फॉल फॉर्म होता है national institution for transforming इंडिया याद रहेगा National Institution for Transforming India अगला प्रशन है भारती स्टेट बैंक पर टिपड़ी लिखो भारती स्टेट बैंक के बारे में 5-6-10 लाइने लिख लिजे और इस पर आपको दो नंबर मिल जाएगा चलिए हम कुछ देख लेते हैं इसके बारे में भी तो यह है भारती स् को Imperial Bank of India का रास्टी करण करके उसे State Bank of India का नाम दिया गया तो यहाँ पर यह चीज निकल कर सामने आई कि भारती स्टेट बैंक के पहले क्या नाम था Imperial Bank of India और इसका रास्टी करण कप किया गया एक जुलाई 1905 को भारती अर्थविवस्ता के क्रशी प्रधान होने के बावज इम्पीरियल बैंक ने क्रशी छेत्र संबंदि साख आवशक्ताओं के और कोई ध्यान नहीं दिया वास्तों में Imperial Bank के राश्टी करण का एक प्रमुक कारण था Imperial Bank का राश्टी करण क्यों किया गया क्योंकि ये क्रशी की तरफ कोई ध्यान नहीं दे रहे थी Imperial Bank का प्रबंध विदेशियों के हाथ में था सभी उच्च पदों पर विदेशी कर्मचारी थे तता भारती कंपनियों को रिड़ देने में भेद भाव की नीती अपनाई जाती थी इसलिए राश्टी करण के अतरिक्त अन्य कोई मार्ग शेश नहीं रहे गया था Imperial Bank की अधिकांस पूजी विदेशियों की थी इसलिए लाब का एक बड़ा हिस्सा विदेशों में चला जाता था भारती पूजी का भी वी नियोजन अधिकतर विदेशों में ही किया जाता था State Bank बन जाने से यह धंदेश में ही रहना लगा और इसका प्रयोग राश्टी एहित के कार्यों में होने लगा तो सीधा सा इसका यही मतलब है कि जो भारती State Bank थी इसका पहले नाम था Imperial Bank of India और इस का राश्टी करण किया गया एक जुलाई 1955 में Imperial Bank of India की काम ये था कि वो भारती अर्थ व्योस्ता जो की कृशी प्रधान थी उसकी तरफ कोई ध्यान नहीं देते थे और Imperial Bank का जो प्रबंध था प्रबंध तंत्र यानि जो उसका मैनेजमेंट था वो सभी विदेशियों के हाथ में था और उसमें उच्च पदों पर विदेशी कर्मचारी कर रहे थे तो ये लोग क्या करते थे कि जो भारती कंपनियां उनको रिड़ देने में भेद भाव अपनाती थे भेद भाव करते थे और Imperial Bank की जो अधिकांस पुजी थी वो विदेशों के हाद में थी इसलिए जो Imperial Bank को जो लाब होता था वो सारा विदेशों में चला जाता था इससे क्या होता था भारती अर्थ विवस्था चौपट हो रही थी इसी कारण इसका राश्टी करण किया गया राश्टी करण होने के बाद इसका अधिकांस धन यानि कि सारा धन देश में ही रहने लगा जिससे देश का हित हुआ ठीक है तो यह था भारती State Bank तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि यह प्रश्ट आपको बहुत ही अच्छे लगे होंगे और जितने भी प्रश्ट है सारे most important है सब आप अच्छे से समझ लिजे सब आप अच्छे से याद कर लिजे अब बात करते हैं आपके लिए जो मैंने यहाँ पर प्रश्ट लिया है आज के प्रश्ट में option नहीं है विकल्प नहीं है आपको सीधा उत्तर लिखना है वर्तमान राज्य सभापती का नाम लिखना है तो नीचे comment में इसका उत्तर बताएं कि वर्तमान में राज्य सभापती कौन है हर हाल में आपको उत्तर देना है नीचे comment में उत्तर जरूर बताएं और एक मैंने प्रश्ट उपर भी पूछा था कि प्रथम महिला प्रधान मंतरी कौन है वो भी अगर आपको आता है तो नीचे comment में हमें जरूर बताएं वीडियो सम्बंदित कोई समस्य है सुझाओ है तो वो भी आप हमें comment में बता सकते हैं और DL8 3rd semester से सम्बंदित या किसी भी DL8 semester सम्बंदित कोई समस्य है तो आप हमें नीचे comment में बताएं